जैन साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आपसे लोग का आपके अपने चैनल All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, MES, जी हाँ दोस्तों, MES में आप लोगों के लिए 41,822 पोस्ट पर न्यू recruitment का notification 2023 में ही आप लोगों का जारी किया गया था। काफ़ी दिनों से बच्चे बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे कि इसकी vacancy कब आएगी, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को इसके बारे में जानकारी दिया हुआ था, मैंने कल ही आप लोगों के लिए वीडियो बनाकर बताया हुआ था कि आप लोगों को इसमें जो है Online जो आप लोगों का हो रहा है वो 1 फरवरी से, जी हाँ दोस्तों, 1 फरवरी आप लोगों का 2024 से इसका जो है Online प्रक्रिया स्टार्ट हो रहा है। तो बहुत सारे बच्चे जो है कमेंट्स किए हुए थे वहाँ पर, ठीक है, कि उनको जो है उनका कहना ये है कि सर हमको प्रूफ दीजिए है कि इसका 1 तारीख से Online होगा। अब जायज़ सी बात है क्योंकि vacancy आप लोगों की 2023 से ही नहीं आ रही थी, तो आप लोगों का भी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है डिमोटिवेट हो चुके थे। और यूट्यूब पर आप लोगों को देख रहे होंगे लाखों वीडियो पड़े होंगे जहां पर कोई नहीं बता रहा है कि किस date से हमारा Online होगा। बस इतना बता दिया जा रहा है कि अगले मंथ से Online होगा या फिर आप लोगों का फरवरी से होगा, मार्च से होगा। बट जिनको मालूम है, ठीक है, वो लोग जो है किसी को ये चीज़ें बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही है कि ये vacancy कब आएगी, कैसे आएगी। देखिए आप लोगों को सारी चीज़ें इस वीडियो में आप लोगों को मैं क्लियर करूंगा और वो भी प्रूफ के साथ। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का 1 तारीख से Online हो रहा है और इसको मैं बिल्कुल प्रूफ कर दूंगा, बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को आप लोग स्किप कर देंगे तो आप लोग समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो वेरी सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को बिल्कुल प्रूफ के साथ समझाऊंगा कि आप लोगों की ये vacancy 1 तारीख से आ रही है। जी हाँ दोस्तों, और आप लोगों को सारी नोटिस भी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए बिना देर किए हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को पुरानी नोटिस से ही शुरू करूंगा ताकि सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर होती चलें, ठीक है। तो ये आप लोगों का देख सकते हैं जो है यह 17 जुलाई 2023 का notification है, जो कि मैंने आप लोगों को कल भी दिखाया हुआ था और आज भी दिखा रहा हूँ। ये 2023 का notification है, ठीक है। तो इसमें क्या मेंशन किया गया है, मैं, मैं मेन पॉइंट की तरफ चलूँगा, ठीक है। मैं इधर उधर आप लोगों को जो है, जो कि जैसे आप लोगों को मालूम है जो चीज़ें हैं तो उसको मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा। जैसे कि आप लोगों को नंबर ऑफ vacancy जो दिए गए हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को हम लोग नहीं ऐड करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप लोगों को मालूम है। आप लोगों को इस वीडियो में मेरा मोटिव यही है कि केवल आप लोगों को date ये क्लियर कर दूं कि हाँ एक ही तारीख से Online होने वाला है, ठीक है। चलिए मैं नीचे स्क्रॉल करके आता हूँ। ये पॉइंट की चीज़ है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। यहाँ से जो है पॉइंट स्टार्ट होता है कि आप लोगों का Online एक ही तारीख से होगा, इसको मुझे जो है प्रूफ करना है। तो इस वीडियो में आप लोगों को केवल इसी से रिलेटेड बातें करने वाला हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान दीजिए कि इस vacancy को जो MES की vacancy है, ठीक है, MES की vacancy है, इसको कौन कंडक्ट करा रही है, एसएससी कंडक्ट कराएगी और यूपीएससी कंडक्ट कराएगी, ठीक है। ये 5 फेज यहाँ पर आप लोगों को दिए गए हैं, ठीक है, देख सकते हैं 1 2 3 4 5, ठीक है। अब ये इनके ऊपर है, यह, ठीक है, एसएससी के ऊपर और यूपीएससी के ऊपर है कि इसको जो है, यह इस पूरे 41,000 जो है, यह इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस vacancy को जो है ये कितने फेजों में कंप्लीट करा लेती है। ये एक में कंप्लीट करा लेती है तो आप लोगों को देख दिया जाएगा कि एक में जो है कितनी vacancy आई हुई थी, दो में कितनी vacancy आई थी, तीन में कितनी vacancy आई हुई थी, ठीक है। इस अकॉर्डिंग इसके लिए यहाँ पर ये मेंशन किया गया। ये हालांकि जो ये नोटिस है ये ऑफिस यानी कि जो है ये विभाग के लिए है, ये स्टूडेंट के लिए नहीं है, जो कि लीक हो गया था तो आप लोगों के पास पहुंच गया, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। अब देखिए एसएससी vacancy करा रही है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि इस vacancy का Online जो है एसएससी ही कराएगी, ठीक है। और इस समय, ठीक है, इस समय एसएससी ने जो अपने कैलेंडर में इस चीज़ को ऐड किया हुआ है, बहुत दिनों से ही ऐड किया हुआ है, बट किसी ने इस पर गौर नहीं किया, ठीक है, किसी ने गौर नहीं किया क्योंकि उनको ये चीज़ें मालूम ही नहीं है कि सभी को यही लगता है कि इस vacancy को जो है एसएससी करा रही है, लेकिन उनको जो है ये चीज़ें जो है एसएससी की वेबसाइट पर न ढूंढकर वो लोग क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं MES की vacancy पर, ठीक है। मिलिट्री की जो है वैसे जो vacancy है आप लोगों की जहाँ पर रहती है, ठीक है, वहाँ पर आप लोगों को देखे जा रहे हैं, ठीक है, MES की ऑफिशियल वेबसाइट पर। जबकि एसएससी जब इस vacancy को करा रही है तो इसका आप लोगों को सारा एडवर्टाइजमेंट, आप लोगों को सारी चीज़ें एसएससी के ही वेबसाइट पर देखने को मिली, क्योंकि एसएससी का खुद का वेबसाइट है। तो एसएससी खुद जब आप लोगों की vacancy को करा रही है तो एसएससी की वेबसाइट पर ही आप लोगों को नोटिस मिलेगा। तो आप लोगों को MES की vacancy पर आप लोग जो है जाकर जो खोज रहे हैं तो ये चीज़ें आप लोग गलत कर रहे हैं, ठीक है। यूपीएससी जिसे vacancy कराएगी तो आप लोग यूपीएससी की वेबसाइट पर जाएंगे, ना कि आप लोग MES की vacancy पर जाएंगे, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान देंगे। अब आगे मैं आप लोगों को जब एसएससी इस vacancy को कंडक्ट करा रही है, ठीक है, तो इसका एक तारीख से Online कैसे होगा आप इसको बारीक बात करते हैं, ठीक है। चलिए आगे नीचे स्क्रॉल करके लेकर चलते हैं आप लोगों को, ठीक है। इस कैलेंडर को देखेंगे आप लोग जो है, ये कैलेंडर आप लोगों को एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए मैं आप लोगों को इस कैलेंडर को डायरेक्टली फिर से जो है डाउनलोड करके दिखा दे रहा हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ और यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को जो है नीचे स्क्रॉल करके आना है। आने के बाद यहाँ पर नीचे आप लोग देखेंगे कैलेंडर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा इधर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एग्जामिनेशन कैलेंडर 2024-25, ये 2024-25 का कैलेंडर है। इसी को आप लोगों को pdf पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है या क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो ये बड़ा होगा, ठीक है। उसके बाद वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं, pdf पर भी क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं और इसको डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना है। वहां पर आप लोगों को सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। क्या देखने को मिलेगी और मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। कैलेंडर को डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स आप लोगों को जो है चौथे नंबर पर आप लोग देखेंगे, ठीक है, सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन फेज 12 2024, ठीक है। अब देखिए MES की जो vacancy है, MES, ठीक है, ये vacancy जो है आप लोगों को इसी के अंतर्गत आ रही है। जी हाँ दोस्तों, सिलेक्शन पोस्ट, ठीक है, ये आप लोगों को जितनी भी जो है कंपनियां हैं, जो अदर जो जैसे कि हाई कोर्ट की vacancy है जिन निकालनी रहती है तो इसी में ऐड कर देते हैं, और किसी अदर विभाग को जो है vacancy निकालनी होती है तो ये जो है पोस्ट जो है सिलेक्शन पोस्ट में ही ऐड किए जाते हैं, ठीक है। इसके जो है कई कैटेगरी हैं आप लोगों को, इसके सेवन है, ठीक है। सिलेक्शन पोस्ट जो फेज होता है वो सेवन है, एट है, नाइन है, इलेवन है, ठीक है, ट्वेल्व है। तो ये vacancy आप लोगों की जो है सिलेक्शन पोस्ट आप लोगों का जो है फेज जो है ट्वेल्व में आप लोगों की ये vacancy आ रही है। और इसका Online, ठीक है, इसका Online आप लोग देखेंगे जो है एक फरवरी, ठीक है, date ऑफ एडवर्टाइजिंग आप लोगों को एक फरवरी दिया गया, इसी दिन आप लोगों का नोटिस आएगा, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे होंगे कि सर नोटिस दिखाइए इसका जो है, तो इसका नोटिस आप लोगों का जो है एक फरवरी को आने वाला है, ठीक है। अभी तक हालांकि कैलेंडर में आप लोगों को दे दिया गया कि इस date को आप लोगों की vacancy का एडवर्टाइजमेंट जारी किया जाएगा और इसी दिन से आप लोगों का Online स्टार्ट होगा, ठीक है, इसी दिन से आप लोगों का Online स्टार्ट होगा। और यहाँ पर देखेंगे आप लोगों का 28 फरवरी तक आप लोगों का इसका लास्ट date है, क्लोजिंग date आप लोग देख सकते हैं 28 फरवरी दिए गए और अप्रैल मई मंथ में आप लोगों का इसका रिटन एग्जाम होने वाला है। अब बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल भी उठेगा कि सर आप बता रहे हैं इसके अंतर्गत आ रहा है, ठीक है, मैं कैसे मान लूँ कि इसी के अंदर हमारी MES की vacancy है, है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं इसको भी आप लोगों को बिल्कुल जब कहा है आप लोगों को प्रूफ करके दिखाऊंगा, तो इसको भी मैं आप लोगों को प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ। लेकिन चूंकि इसका notification जो है आप लोगों का एक फरवरी को आएगा और आप लोग कह रहे हैं मुझे अभी जो है इसको प्रूफ करके दिखाओ, तो इसके लिए ये तो पॉसिबल है नहीं है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को 2023 का notification दिखा रहा हूं कि उसमें आप लोगों की MES की vacancy ऐड थी या फिर नहीं थी, ठीक है। यदि उसमें ऐड रहेगी तो इसमें भी जाहिर सी बात है कि आप लोगों को vacancy MES की देखने को मिल जाएगी। 2023 की जो vacancy आई हुई थी सिलेक्शन पोस्ट का, तो मैं उसका notification आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैं notification पर आ चुका हूँ और यहाँ पर देखेंगे आप लोग जो आए हैं, ठीक है, S S C dot N I C dot in portal selection post details, ठीक है, सिलेक्शन पोस्ट डिटेल्स यहाँ पर दिए गए हैं आप लोगों की जो जो vacancy हैं यहाँ पर रहती हैं उसके यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो है आप लोगों का रीजन दिया गया है, पोस्ट यहाँ पर नंबर दिया गया है और पोस्ट का आप लोगों का नाम दिया गया है और कौन से डिपार्टमेंट ने इस vacancy को निकाला हुआ है, ठीक है। इस चीज़ को आप दो चीज़ें आप लोगों को ध्यान में यहाँ पर रखनी है। पहले कि आप लोगों का पोस्ट का नाम आप लोगों को ध्यान में रखना है और दूसरी आप लोगों को कौन से डिपार्टमेंट में आप लोगों की vacancy को निकाला हुआ है। बहुत सारी vacancy यहाँ पर आप लोगों को निकलती है और बहुत सारे डिपार्टमेंट जो है जो होते हैं अधिकारी इस vacancy को जो है एसएससी के थ्रू अपनी vacancy को जो है यहाँ पर निकलवाते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को सर्च बॉक्स आप लोगों को दिख रहा होगा कोने में, यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ MES, ठीक है। चलिए मैं इसको जो है यहाँ पर क्लिक करके जो है सर्च कर ले रहा हूँ। हाँ।
MES, ठीक है। चलिए मैंने इसको सर्च कर लिया हुआ है और MES को सर्च करने के बाद मेरे पास जो है यहाँ पर जो है विकल्प जो आए हुए हैं उसको आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देखेंगे 233 नंबर पर इस pdf को मैं जो है अपने टेलीग्राम पर पोस्ट कर दूंगा, तो टेलीग्राम से ज्वाइन हो जाना, इस pdf को डाउनलोड कर लेना और उसके बाद बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग खुद भी रीड कर लेना, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे जो है जूनियर इंजीनियर की vacancy आप लोगों की MES के तहत निकाली गई है। यहाँ पर देखेंगे, ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए मैं इसको जूम कर दे रहा हूँ थोड़ा सा, ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ जाएँ, ठीक है। चलिए इसको मैंने जूम कर दिया। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा सा मैं इसको और जो है यहाँ पर सामने कर ले रहा हूँ। यहाँ पर देखेंगे जूनियर इंजीनियर की जो vacancy है MES, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ठीक है, ministry of defence, military engineering service, ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो गई। ये आप लोगों की vacancy यहाँ पर इसको निकाला हुआ है। नेक्स्ट है आप लोगों को चौकीदार की vacancy, ठीक है, चौकीदार की vacancy को भी अगली बार जो है, है मिनिस्ट्री जो है यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस MES, ठीक है, मिस ने इस vacancy निकल मिलिट्री ऑफ डिफेंस यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और कितनी vacancy यहाँ पर आप लोगों की आई हुई थी इसकी भी हम लोग डिटेल्स देख लेते हैं। अगली बार जो vacancy निकाली हुई थी 391 पोस्ट पर आप लोगों को चौकीदार की 17 पोस्ट पर है और आप लोगों को जो है नेक्स्ट vacancy जो है 391 पोस्ट पर, ठीक है। चलिए आगे मैं आप लोगों को और भी यहाँ पर दे, दिखा दे रहा हूँ, मैं नीचे स्क्रॉल करके लेकर चलता हूँ आप लोगों को, ठीक है। चलिए, क्योंकि देखिए आप लोगों को प्रूफ चाहिए तो सारी प्रूफ यहाँ पर आप लोगों को मिलेंगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ड्राइवर के पोस्ट पर vacancy, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं 246 नंबर पर आप लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिविलियन मोटर ड्राइवर की जो vacancy है मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस यहाँ पर देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ठीक है, इसके तहत आप लोगों को MES के तहत आप लोगों की vacancy निकाली गई। और कितने पोस्ट पर आप लोगों की vacancy निकाली गई मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे 1070 पोस्ट पर आप लोगों की इसकी vacancy निकाली गई थी ड्राइवर की, ठीक है, ड्राइवर की vacancy 1070 पोस्ट पर निकाली गई थी। और इस बार आप लोगों की, ठीक है, जो आप लोगों को बताया जा रहा है कि 41,822 पोस्ट आए हैं, तो ये टोटल पोस्ट खाली हैं, ठीक है, इतनी vacancy आप लोगों की आनी नहीं है, ठीक है। ये कई भागों में आप लोगों को विभाजित किया जाएगा, जिसमें कुछ vacancy को एसएससी कंडक्ट कराएगी, कुछ को जो है यूपीएससी कराएगी, ठीक है। अब यूट्यूब पर जिनको नहीं मालूम है आप लोगों को केवल गुमराह किया जाता है व्यूज के चक्कर में, और मेरा ऐसा कोई भी मोटिव नहीं है, ठीक है। यदि आप लोगों को अब भी मुझ पर भरोसा नहीं है तो मैं इससे ज़्यादा आप लोगों को प्रूफ नहीं दे सकता। मैंने आप लोगों को जितना हो सकता था सभी प्रूफ दिया हुआ है और आप लोग मुझ पर बिल्कुल पूर्ण रूप से यकीन कर सकते हैं। अभी भी आप लोगों को जो है हमारी बातों पर विश्वास है, ठीक है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप लोगों को एक तारीख को notification आ जाएगा, सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो मेरा आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि वीडियो को लाइक कर देना और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जी हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को ऐसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और बिल्कुल जेन्युइन जानकारी दिया जाएगा, कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा।
अब मैंने वीडियो बना दिया हुआ है तो इसको जो है देखकर बहुत सारे यूट्यूब चैनल वाले इसका कॉपी करेंगे और आप लोगों को अब जो है भरमार वीडियो देखने को मिलेगी। एक दो वीडियो नहीं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल वाले आप लोगों को वीडियो बनाएंगे और बताएंगे कि एक तारीख से Online हो रही है। जी हाँ दोस्तों, एक तारीख से Online हो रही है। अब यूट्यूब पर आप लोगों को बहुत सारी वीडियो देखने को मिल जाएंगी। तो मैंने आप लोगों को जो प्रूफ देना था मैंने दे दिया हुआ है। अभी आप लोगों को ऊपर यकीन नहीं है तो आप लोग वेट करते रहिए, आप लोगों की vacancy नहीं आनी है, ठीक है, क्योंकि आप लोगों की vacancy एसएससी ही कराएगी और यूपीएससी कराएगी, ठीक है, यूपीएससी ये vacancy कराएगी। तो जो कि अपने तहत जो है vacancy एसएससी ने निकाल दिया हुआ है, शुरुआत कर दिया हुआ है। आप लोगों की वैकेंसियाँ आनी स्टार्ट हो चुकी हैं, धीरे धीरे करके आप लोगों को सारी पोस्टों को जो है भर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को जो है इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं। बाकी आप लोगों के जो है यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और ऐसे ही जो है लेटेस्ट और जेन्युइन जानकारी पाने के लिए, सही जानकारी पाने के लिए, ठीक है, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।